कि आप हम स्टार्ट जा रहे हैं सूर्फिद ए पर फाइनस शॉर्स बे लिख स्में पैसा अलग सौर्स से आता ही एंन्होंने उन सौर्से को रिख स्वार्ट में टिवाइड की तो पैसा हम और तो पैस कोंको कि लिए यह लोंग ट्रम का यह लिए या चाहिए weiß मेंको पैसा मीडियूम ट्रम के लिए या चाहिए सौट तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि long term financial requirement क्या होती है long term financial requirement का मतलब होता है कि हमको पैसा चाहिए 5 या 7 साल से ज्यादा के लिए तो इसके अंदर जो हमको पैसा चाहिए होता है वो long term financial resources पूरा होगा और यह पैसा हमको चाहिए क्योंकि हमको जमीन करिदनी है building, plant, machinery, patent, furniture, goodwill इन सब के अंदर पैसा चाहिए तो इसके अंदर जो पैसा चाहिए उसको हम बोलते हैं एक long term financial requirement तो जो minimum investment इसमें चाहिए ना उसको हम बोलेंगे long term तो such requirement should be met from the long term sources such as the shares, debentures, loan, specialization, financial institution तो यह जो पैसा आएगा वो पैसा हमको कहां कहां से मिल सकता है वो पैसा हमको shares के तुरू, debentures के तुरू, loans के तुरू, financial institution के तुरू, इन सब से मिल सकता है तो यह पैसा definitely हम कहां लगाने वाले हैं land में, building में, plant में, furniture में, machinery में, patents, goodwill में अब आगे क्या कह रहा है, ध्यान से देखो, the minimum investment in the current assets known as the permanent working capital is also a long term requirement मतलब कभी कभी क्या होता है, कि current assets के अंदर, एक minimum amount current assets में भी हमारे minimum amount फसा रहता है, तो जो minimum amount हमारा current asset में फसा रहता है न, तो उसको भी यह क्या कह रहा है long term financial requirement, yes, long term financial requirement, क्योंकि fixed assets में तो पैसा फसा ही रहता है इसी तरह से ही current assets में, जो पैसा हमारे minimum एक फसा रहता है, उसको भी हम कह सकते हैं, long term financial requirement या जिसको हम कह सकते हैं, permanent working capital, तो current assets में जो पैसा हमारा एक minimum फसा रहता है, उसको हम बोलते हैं, permanent working capital अब हम बात करते हैं कि हमारी यह short term, medium term requirement कौन सी होती है medium term financial requirement के अंदर हमारे पास आएगा वो पैसा जो हमें चाहिए 5 साल से लेकर 7 साल तक के लिए ऐसा हमेली कि 5 साल से ज्यादा 5 साल से 7 साल तक लिए जो पैसे चाहिए वो हमको चाहिए यह पैसा हमको क्यों चाहिए होता है, machinery या assets को replace करने के लिए, research या development के लिए अनुटाइजमेंट के उपर बहुत बड़ा खर्चा करना है इसके लिए, अब यह पैसा आएगा कहां से bank से loan के थू, public deposit के थू, simple सी बात, long term financial के अंदर long term वाले की बात हमारी चल रही थी, जब हमें पैसा चाहिए, 5 साल से 7 साल से ज़्यादा के लिए medium term के लिए पैसा चाहिए हमको, 5 से 7 साल की बात कर रहा है short term financial requirement का मतलब क्या, 1 साल या 1 साल से कम के लिए requirement पैसा चाहिए तो यहाँ पर अभी हम बात कर रहे थे medium term, medium term के लिए जो हमारे पैसे की requirement होती है वो क्यों होती है, या तो हमें किसी asset को replace करना है, या हमको maintenance करनी है या हमने research करनी है, development करनी है, या हमने expenses करने है, advertisement के पर बहुत ज़्यादा तो उसके लिए जो पैसा हमको चाहिए, उसको हम क्या बोलेंगे, medium term financial requirement इसी के साथ साथ, अब हम study करने वाले हैं, next, वो क्या है, short term financial requirement short term financial requirement के अंदर क्या आने वाला है short term financial requirement मतलब, एक साल से कम के लिए पैसा अब ये इसको हम क्या बोलेंगे इसको हम बोलेंगे working capital requirement और ये पैसा हमें क्यों चाहिए operating expenses के लिए daily routine के पैसों को pay करने के लिए daily routine के खर्चे करने के लिए और ये पैसा हम arrange कहां से कर सकते हैं short term advances से, commercial paper से, credit purchases से, customer से या banks के तरू अब ये पैसा आएगा तो इस पैसे का हम use कहां पे कर सकते हैं cash maintenance में, inventory के लिए, receivables के लिए, debtors में पैसा फसाने के लिए तो इन सारी पैसों की requirement के लिए जो पैसा हमको चाहिए उस पैसे को हम बोलेंगे short term financial requirement short term financial requirement के जो sources हैं वो क्या है short term के advances आजाने, किसी customer से advance आजाना bank से हमने थोड़ा बोड़ा loan ले लिया, हलका full का वो ले लिया supplier ने हमको चार महीने की पैसे की छूट दे दी तो ये सारी requirement कौन सी होगी short term financial requirement long term के अंदर 5-7 साल से ज़्यादा, medium में 5-7 साल तक की बात और जो हमारा, ये जो short term है ये एक साल से कम time period की ये बात कर रहे है कवी तब मैं इसलिए पहले से ही हम folder का name decide कर देते हैं कि कौन सा subject करा रहे हैं तो इसलिए अगर हम एक सा subject नहीं कर वा रहे हैं फिर कुछ बच्चों का ये भी चल रहे है कि सर एक ही book की start है, एक ही topic की start है तो इसलिए भी जो है बस accept करते चलो क्योंकि parallel by parallel काफी सारे subject है ना आगे का बोल रहा है ध्यान से देखना आई थी यहांता का topic आप सबको clear हो गया होगा आगे का बोल रहे है ध्यान से देखिए कहता है कि जो long term financial requirement होती है long term sources से, medium term के लिए जो पैसा जाएए कहां से पूरा होगा medium term sources से and short term resource requirement कहां से पूरा होगा short term sources से, तो यहां पर एक perfect match होना चाहिए time period के according, perfect funding के according, यह सारी बात ही हमको छोड़ी चोड़ी बात ही अब ध्यान रखनी है तो यहां पर अब बात आती है कि finance के कौन-कौन से source है finance के कौन-कौन से sources है तो जब हम बात कर रहे हैं long term sources की अगर हम बात करें कि long term के लिए अगर हमको पैसा चाहिए तो कहां कहां से आएगा यह आता है हमारा owned capital खुद के पैसे से बोले तो equity share capital preference share capital और plugging back of profit मतलब जो profit हमने बचा के रखे हुए थे उन्ही profit हम वापस क्या कर रहे हैं business में invest कर रहे हैं that is plugging back of profits फिर long term sources के अबर हम पैसा बाहर से उधार भी ले सकते हैं like in the form of debentures like in the financial institution से पैसा ले लेना या किसी से lease करा लेना तो यह सारा पैसा कौन सा हो गया long term sources के थूँ अब बात करते हैं medium term sources से पैसा कहां कहां से आता है यह पैसा आता है public deposit से medium term loan से या commercial bank के थूँ फिर तीसरी बात क्या है short term sources of finance short term मतलब एक साल से कम वक्त के लिए यह सारी की सारी बाते किसे में आगई short term के अंदर तो यहां पर अभी हमने कौन से टोपिक देखा finance के जो तीन sources होते हैं long term, medium term और short term इन तीनों के अंदर हमने थोड़ा सा और आगे detail में बात की है long term के कौन कौन से sources है medium term के और short term के हम थोड़ा सा इसको थोड़ा सा और detail में देख लेते हैं मैंने इसको थोड़ा सा और elaborate किया हुआ है क्या long term sources of finance कहां कहां से आते हैं अब इन topics के बारे में मुझे लगता है कि आप सबने study किया हुआ इसको ज़्यादर detail में जाने की जिरुवत नहीं है पहला topic है हमारा equity shares फिर preference share debenters plugging back of profit यह plugging back of profit क्या है आपको मैं समझा देता हूँ मान लीजी आपकी firm के अंदर 10,00,00 रपे के profit रखे हुए हैं इस 10,00,00 रपे के profit में से मान लो आपने 10 के 10,00,00 रपे आपने बिजनस में दुबारा invest कर दिए 10,00,00 रपे आपके profit रखे हुए हैं वो profit आपने अपने बिजनस में वापिस invest कर दिये तो उसको हम बोलेंगे plugging back of profit profits को आपने वापिस खीच लिया ऐसा भी हो सकता है कि 10,00,00 रपे में से आपने 8,00,00 रपे अपने बिजनस में वापिस लगा दिया दो लाग रपे आपके पैस अभी भी रखा हुआ है that's also a plugging back of profit ऐसा भी होता है ये पैसा आप अपने बिजनस में यूज कर सकते हो क्योंकि आपका ही है ये spelling गद लिखी गई है 6 नमबर पे ये होनी चाहिए थी lease lease financing जैसे आप किसी से property lease पे ले लेते हो पटे पे ले लेते हो 20 साल के लिए property तेरी मेरे नाम पे लिख दे हर महीने पैसा ले लिए हो या मोटा amount भी advance पे पे कर देता हूँ that is lease financing आपने market में या काफी जगाओ पे देखा होगा हर महीने भी उसको सामने वाले को किराया जाता ही है that is lease financing पटे पर संपत्य भी बोलते हैं इसको या पटे पर संपत्य है तो long term sources finance के क्या है equity share, preference share, debentures, long term plugging back of profit, loan from financial institution and lease financing spelling मैं फिर से लिख रहा हूँ L E A S A lease financing medium term के अंदर पैसा कहां कहां से आएगा public deposit के तुरू या commercial bank से हम medium term loan ले लेते हैं short term sources of finance कोन से है bank customer से advance crude expenses loan from directors incorporate deposit तो यहां से भी हमारा कहीं न कहीं short term के लिए पैसा हमारे पास आ सकता है bank के जब आप पास जाते हैं तो bank भी आपको छोटे वक्त का उधार दे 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 देता है इसी तरह से customer ने आपको advance पैसा दे दिया वो भी आपका पैसा कामी आ रहा है supplier ने आपसे payment पांच महीने के बाद मागी तो पांच महीने तो आपने उसका पैसा use किया तो वो भी short term के अंदर या आपने director से पैसा उधार ले लिया या company के आपने जो भी director होते हैं उनसे पैसा उधार ले लिया कमेंट करके बताओ is it clear plugging back of profit का मतलब है कि हमारे business में 10 लाख रपर रखे हुए है profit के हमने बचा के रखे हुए थे उस में से मालो मैंने 10 के 10 लाख रपर अपने business में वापिस invest कर दिया मेरे ही business में मेरे ही पैसे रखे थे side में वह पैसा उठाकर मैंने मेरे business में लगा दिया that is plugging back of profits पूरा लगा दो तब भी उसमें से आपने 8 लख लगा दिया साथ लग लगा दिये तो जितना लगाया उसको हम क्या बोलेंगे plugging back of profits उसको हम retained earning भी बोलते हैं क्या बोलते हैं retained earning बताओ यहां तक का topic clear है तो आगे मैं चलता हूँ फिर जल्दी से comment किया करो कि कि अपने ही profit को दुबारा invest करना right को ही था कि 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 झाल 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 आप चल रहे हमारे नेक्स्ट टोपिक की और दैट इस कोस्ट ओफ केपिटल टोपिक बहुत इजी है ध्यान से देखना होगा आप जल्दी समझ पाएंगे इसको झाल झाल सबी को ओडिवल है भी आवाज आ रही है झाल गडिवल है झाल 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 कि एक सिंपल सी बात है जब भी हम बाहर के लोगों से किसी से भी पैसा लेते हैं हमको उन्हें वापिस रिटर्न में क्या देना होता है हमको वापिस देना होता है इंटरस्ट या फ़र डिविडेंट देना होता है मैं आपको फिर से रिपीट कर रहा हूँ क्या कह रहे हैं यह जब भी हमको किसी बाहर के परसन से मालो कुछ पैसा लेना है जब हम उनसे पैसा लेते हैं इन दा फॉर्म ओव शेर कैपिटल या प्रेफरेंश शेर या डिवेंचर या मालो मैंने बैंक से लिया लोन तो मैं क्या करूँगा इनको कुछ न कुछ रिटरन तो देने वाला हूँ इनको तो क्या मिलता है डिविडेंट मिलता है इनको मुझे क्या पे करना होता है इंटरस्ट पे करना होता है क्योंकि कोई भी इंसान अगर आपकी company में कोई भी फरम में आपको पैसा लगाएगा तो उसको return में तो कुछ चाहिए अगर आप bank में पैसा लगाते हो तो bank में पैसा क्यों रखते हो क्योंकि आपको interest मिलता है कभी-कभी तो हम वैसी रखते हैं safety के लिए पर कभी-कभी हम bank में पैसा इसली लगाते हैं ताकि आपको वापिस क्या मिल जाए interest मिल जाए हम FD क्यों कराते हैं FD हम इसली कराते हैं ताकि हमको interest मिल जाता है एक amount मिल जाता है लमसम के बाद एक time period के बाद तो simple सी बात है post of capital के इस topic के अंदर हमको ये देखना है दो बाते देखनी है पहली बात तो हमको ये देखनी है कि हम जिन लोगों से पैसा लेंगे उन लोगों के हम return कितनी देने वाले हैं उन लोगों को हम benefit कितना देने वाले हैं for example मैंने bank से loan लिया और मैंने interest पे करना है 8% का कितना पे करना है 8% का अब मैंने जब इन से पैसा लिया अब ये पैसा मुझे कहीं पर invest भी करना है अब invest करूंगा तो वो investment से मुझे फाइदा होना चाहिए वो invest करना है मुझे माल लो 10% के उपर तो यहां पे क्या होगा मुझे 2% का फाइदा होगा कितना 2% का क्योंकि जिस इनसान से मैंने पैसा उधार लिया उसको मैंने कितना पे करना है 8% अब वही पैसा में कहीं पर लगाने वाला हूँ invest करने वाला हूँ और वहां से फाइदा मुझे कितना होने वाला है 10% तो अल्टीमेटली यहां पर क्या हो गया 2% का फाइदा हो गया इस 2% के फाइदा का लेने के लिए इस इन्वेस्टमेंट को करने के लिए मुझे cost of capital का बहुत ध्यान अचना पड़ेगा मतलब जो मैंने capital के लिए amount arrange किया है जो capital के लिए मैंने amount arrange किया है उसके उपर मेरी cost कितनी आ रही है क्योंकि cost के बारे में अगर मुझे नहीं पता cost के बारे में अगर मैं धंग से decision नहीं ले पा रहा तो मैं investment गलत जगा पे कर बैठूँगा invest कर भी बैठूँगा तो मुझे वापिस return कम मिलेगी तो return कम मिली तो मेरा नुकसान होने वाला है for example आपने सामने वाली party को pay करना है 8% आपने करहीं पर पैसा वही invest कर दिया और आपको वहाँ से return मिल लिए 6% तो आप सोच कर देखो क्या आप 2% जेब से भरोगे क्या क्या 2% अब जेब से नुकसान लेने के लिए त्यार बैठे हो क्या नहीं तो इसी लिए क्योंकि आप finance के आगे के decision investment के DC अगर आप धंसे लेना चाहते हो तो आपकी capital की उपर cost कितनी आ रही है इसको आपने ध्यान से देखना होगा तो इसी लिए यह chapter बना हुआ है cost of capital का chapter तो यह topic यह example I think आप सबको समझ में आ गया होगा तो यह क्या कह रहा है cost of capital of a firm is a minimum rate of return expected by investors मतलब एक firm के अंदर जो पैसा invest करते हैं वो कौन होते हैं investors होते हैं अब investors को इस firm से एक उमीद है इन investors को इस firm से उमीद है कि हमारी firm इसको एक return देने वाली है मतलब investors ने क्या किया है investors ने हमारी firm के मेंदर पैसा लगाया हुआ है तो हमारी firm अब क्या करेगी इन लोगों को एक return देने वाली है इनके पैसे के उपर तो इन्वेस्टर्स को हमारी फरम से रिटर्न की जो उमीद है उसको हम क्या बोलेंगे कोस्ट ओफ कैपिटल तो कैपिटल यूज़ बाइद फरम इन दा फॉर्म औफ एकुटी शेर प्रेफरेश एर डेप्स और रिटेंड अर्निग तो कॉस्ट ओफ कैपिटल क्या है इस दा वेटेज एवरेज कोस्ट ओफ यूज़ बाइब बड़ा रौल है क्योंकि मैने आपको पहले भी बता दीया कि जो फाइनेशल मेंजमेंट का चैप्टर है उसके अंदर हम अब तक financial planning, financial forecasting फिर हमारे financial के कौन कौन से sources होंगे इसी तरह से जो हमारा next chapter start हो चुका है यह cost of capital का यह chapter भी किसका हिस्सा है financial management का हिस्सा है तो यही कह रहा है कि जो cost of capital है न वो financial management का एक important हिस्सा है और हमको cost of capital के बारे में पता होना चाहिए क्यों पता होना चाहिए क्योंकि हम investment decision को अच्छे से ले पाएंगे क्योंकि जब तक हमको पता नहीं है न कि सामने वाले को हमने पैसा बदले में देना कितना है तो हम investment के decision अच्छे से नहीं ले पाएंगे और investment के decision अच्छे से नहीं ले पाएंगे तो आप सबसे पहले तो मैं यह पूरा चाहता हूं कि cost of capital का जो मैंने concept समझाया है क्या आप सब को clear हो गया क्या क्या क्यूंकि यह आगे के टोपी के वो cost of capital से ही connected है तो पहले तो यहां तक के मुझे comment करके बताओ टोपी यहां तक का clear है should I continue जल्दी से comment करके बताओ cost of capital का जो मैंने meaning बताया definition बताया है example बताये सब क्लियर हो गए क्या किसी को कुछ पूछना है तो बताओ फिर मैं आगे topic को continue करता हूं नहीं तो करता है तो कि अपने business की capital के लिए जो भी पैसा अरेंज किया है अब capital हमारी कहां कहां से आ सकती है पैसा हमको business में लगाना होता है capital capital यहां तो हमारी equity share से आएगी preference share से आ सकती है adventures के थुरू आ सकती है plugging back off profit के थुरू आ सकती है तो इन सारे sources से जो पैसा इकठा होता है वो मेरे business में क्या बन जाता है capital बन जाता है अब इस capital की उपर मुझे क्या पे करनी है कोई ना कोई interest तो पे करना ही है या क्या पे करना है dividend पे करना है तो जो interest या dividend में इस capital की उपर पे करने वाला हुना वो मेरी क्या कहलाएगी cost कहलाएगी मतलब cost of capital capital की उपर cost का ध्यान लखना है अब capital की उपर जो cost पे कर रहे हो वो वो थो है आपकी मालो 10%। आपने इस Capital के और कोष्ट प्र रहे hoこう पे कर रहे हो तर यही पैसा आपने उठाकर कहीं इन्वेस्ट कर दिया तो वहां में फाइदा कितना हो रहा है बारा फसेंट अल्टीमेटल लिए दो परसेंट की यहां पर कमाई कर रहे हो तो इसलिए कोस्ट ऑफ कैपिटल हमको बहुत ध्यान से देखनी होती है ताकि आप इन्वेस्टमेंट के डिसीजन धंग से ले पाओ इसलिए कोस्ट ऑफ कैपिटल का टोपिक हमारा एक्जिस्टंस में आया हुआ है तो अब तो आप सब को एक्जांपल बिल्कुल अच्छा से और भी क्लियर हो गया होगा अब चलते हैं इसके नेक्स्ट ऑपिक की क्या सिगिनिफिकन से क्या इंपोर्टेंस है सिंपल सी बात है कोस्ट ऑफ कैपिटल का टोपिक इसलिए इंपोर्टेंट है क्योंकि अब कैपिटल स्टक्चर को आप यह देख पाते हो कि इकुटी शेर से पैसा कितना आएगा इसका कॉंटिडी इसका कॉंटिडी इसका कॉंटिडी इसका कॉंटिडी इन तीनों में रेशो क्या होगा तो जो capital structure के अंदर आप capital structure के अंदर जो आप इन तीनों sources का जब आप ratio decide करते हो तो उसको हम बोलते है capital structure तो capital structure का अगर आपको decision लेना है तो इसको decide करते हुए आपको cost of capital का ध्यान अखना होगा तो इसलिए cost of capital की हमारी importance है next हमारी बात वो क्या कह रहा है importance के अंदर से देखना cost of capital का topic हमारे पास existence में क्यों है दूसरी बात helpful in the capital budgeting क्योंकि आपने काफी सारी जगाओ पर पैसा invest करना है fixed assets like land and building plant and machinery कुछ और properties के अंदर भी आपको पैसा invest करना है मतलब जो capital budgeting के decision लेने हैं तो वहाँ पर invest करने से पहले आप ये तो देखोगे ना कि मेरी capital पर cost कितनी आ रही है इसलिए cost of capital का topic हमारे लिए बहुत important है capital budgeting के time भी तीसरी बात अगर आपने top management की efficiency को check करना है evaluate करना है तो आपको cost of capital को ध्यान में रखना होगा इसी तरह से चोथी बात helpful in the comparative analysis of the various sources of finance अब हमारे पास जो पैसा आता है काफी सारी जगाव से आता है इन सारे sources के ऊपर हमने कितना interest पे करना है कितना dividend पे करना है ये सारी बाते हम कहां पे decide करते हैं cost of capital में इसलिए cost of capital का topic हमारे लिए बहुत important है इसी तरह से हमारा जो fifth purpose है fifth importance है वो है helpful in the taking other financial decisions कुछ other financial decisions भी होते हैं like dividend policy, right issue, working capital decision, capitalization of profit इन सारी बातों के बारे में भी अगर आपने सोचना है तो cost of capital का topic आपके लिए बहुत important है क्योंकि जब तक आपको अपनी cost के बारे में दूसरे लोगों को मुझे कितना interest पे करना है ये बारे ये बात आपको जब तक ढ़न से पता नहीं लगपाती न तब तक dividend policy, right issues, working capital decision एक profit को आपने कितना रोके रखना है ये profit आपने 20 में कितना लगा देना है ये आप कभी भी नहीं समझ पाओगे इसलिए जब भी cost of capital का decision ले लेते हैं अब धन से आगे के decision लेने आपके लिए बहुत असान हो जाते हैं आगे का topic देखिए, factor affecting cost of capital तो जब भी आप पोस्ट of capital के topic की बात करोगे तो आपको ये भी ध्यार्म रहतना होता है कि हमारी कौन-कौन से factor effect कर रहे हैं पहली बात आपको ये देख रहा है, risk-free interest rate कभी-कभी ऐसा होता है कि आपको कम rate के उपर capital मिल रहा है या बहुत कम rate पे मिल रहा है या कभी capital के उपर आपको interest भी नहीं pay करना पड़ रहा है या supplier ने आपको 57 महीने के लिए उधार दे दिया आपसे वह interest नहीं ले रहा है तो पहली बात आपको ये भी ध्यान में रखनी होती है क्या risk-free interest rate risk-free interest rate is the interest rate on the risk-free and the default free securities for example securities issue by government of India as a risk-free and the default free for the payment of the periodic interest and also the principal amount on the maturity तो कुछ-कुछ चीजे ऐसी होती है government ने मांदो आपको service दे रही है government ने आपको बोल दिया कि भई पैसा ले ले उसके बदले पे मेरे को interest भी मत दियो तो वह पैसा आपने कहां पर यूज किया business हम यूज किया क्या करने के लिए payment देने के लिए तो ये सारी बाते भी आपक करती है किसको cost of capital को दूसरी बात वो क्या कह रहा है business risk business risk को भी ध्यान रखना हता है अगर business risk ज्यादा है तो आपकी cost of capital ज्यादा आने वाली है business में risk कम है तो investors आपकी business में पैसा बहुत असानी से लगा देंगे और उनको आपको interest भी के pay कम करना पड़ेगा तो ये बाते भी matter करती है अगली बात financial risk अगर आपका ज्यादा है तो ये matter भी आपकी उपर बहुत depend करेगा आप लोगों को time payment करते हो नहीं करते हो लोगों को principal amount time पर दे देते हो नहीं करते हो interest time पर pay करते हो करते हो dividend time पर pay करते हो कि नहीं करते हो तो इस से भी आपकी cost of capital effect होती है अगली बात है nature of business अगर आपके business में लंबे समय तक पैसा नहीं आता तो risk जादा है risk जादा है तो cost जादा है अगर आपका business में regular routine में पैसा आता रहता है तो पैसा आपके पैसा जादा रहेगा पैसा जादा रहेगा तो risk कम रहेगा रिस्क कम रहेगा तो capital पे cost कमाने वाली है next requirement of the fund a firm require the large amount of fund it will have a higher cost of the capital अगर हमारे पास funds की requirement जादा है आपको मालोग खड़े पर पे पैसा चाहिए आपको मालोग खड़े पैर पे पैसा चाहिए तो मालोग आपको पैसे की जरुरत है बहुत बड़े पैसी की जरुरत है और खड़े पैर पे चाहिए तो आपको cost ज्यादा pay करनी पड़ सकती है otherwise कम इसी तरह से attitude of management अगर management का attitude business के लिए अच्छा है business बहुत लंबे समय तक चलाने चाहरे हैं तो आपकी cost of capital कमाने वाली है अगर management का attitude नहीं ऐसा नहीं है अच्छा नहीं है लोगों को support नहीं करते इन्वेस्टर्स को पैसा return नहीं करते या लोगों को dividend नहीं पे करते तो आपको capital के उपर cost ज्यादा pay करनी पड़ सकती है तो management का attitude भी depend करता है decide करवा देता है कि आपकी cost of capital कैसी होगी कैसी नहीं होने वाली है अगरी बात है कि cost of capital के अंदर कौन कौन सी problems आती है cost of capital में सबसे मेड़ी problem आती है historic cost and future cost कभी कभी हमारी क्या cost रही और future के अंदर क्या cost होने वाली है यह हम decide नहीं कर सकते हैं और कहीं न कहीं हम fail भी हो जाते हैं तो यह पहली problem है हमारी cost of capital decide करने के अंदर कि past की cost और future की cost हमें नहीं पता होती है तो वहाँ पर हम fail हो जाते हैं इसी तरह से problem in the competition of the cost of equity कभी कभी equity के उपर कितनी cost आएगी हमको पता नहीं होती क्योंकि equity के थ्रू हम पैसा ले तो लेते हैं पर कितना पैसा पे करना पड़ेगा वापिस पता नहीं होता तो वहाँ पर भी problem हमारी दूसरी आती है इसरी problems in the competition of the cost of the retained earning अब जो पैसा मैंने profit की form में रोक के रखा हुआ था खुद के पास side में रखा हुआ था अब उसके उपर मुझे कितनी cost पे करनी है यह तो मैं decide नहीं कर सकता ना जो पैसा आपका खुद का है पढ़ा हुए घर के अंदर ही उस पैसे की उपर वो पैसा अगर आप खुद के बिजनस में वापिस लगा दो तो उसकी लागत कैसे पता करोगे क्योंकि अगर आप किसी से बाहर से पैसा उठाते वो तो आपको पता देता कि भई मेरे को इतना इंटरस्ट से यह अब घर के पड़ा घर के अंदर रखा हुआ पैसा आप अपने बिजनस में लगा रहे हो तो उसकी उपर कोश्ट कैसे डिसाइड करें यह डिसी जा लेना बहुत टेड़ा काम है मुश्किल काम है इसी तरह से हैं प्रोब्लम इंद असाइनिंग वेटेज तो वेटेज को असाइन करना बहुत टेड़ा काम होता है कि इकुटी के उपर कितना डिविडेंट लेके चलू प्रेफरेंस के उपर डिविडेंट कितना मान कर चलू डिबैंचर की उपर इंटरस्ट कितना हो सकता था और होगा इसी तरह से आपने कहीं से लोन लिया माल ल तो कुछ काम बहुत टेड़ेड़े होते हैं इसलिए cost of capital की आपकी limitation कहीं न कहीं बन जाती है अगला जो topic हम discuss करने जा रहे है that is capital structure तो capital structure का अगर आपको topic देखना है समझना है तो पहले तो मुझे ये बताओ कि यहां तक का topic जो मैंने समझाया क्या है सबको clear हो गया क्या वैसे capital structure की बहुत सारी बाते मैं आपको अल्यड़ी बता चुका हूँ तो capital structure का topic हमारा बहुत जल्दी cover हो जाएगा जल्दी से comment करके बताओ